क्यों पवन सिंग का ये सैट सॉंग बना है बज ओफ टाउंग तो चलिए बात करते हैं पवन सिंग के सैट सॉंग के बारे में तो हम आपको बता दे कि पवन सिंग बहुत ही जल्द एक अपना सैट सॉंग लेकर आएंगे और इस सैट सॉंग की क्या खुबिया होंगे तो हम आपको बता दे इस sad song में पवन सिंग जो हैं सिर्फ आपको गाते हुए नजर आएंगे, एक्ट करते हुए नजर नहीं आएंगे, साथ ही साथ ये हम भूझपूरी पे आने वाला है और इस sad song की दरकार पवन के फैंस ने ही पवन से की है हम आपको बता दे कि पवन सिंग जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट हैंडल करते हैं वहाँ पे उनके फैंस ने उनसे ये रिक्वेस्ट की कि पवस्टार आपके हर टाइप के गाने हम बार बार सुन लेते हैं लेकिन sad song एक ऐसा है जिसे हम बड़े ही लेट सुनते हैं यानि क से गाते क्यों नहीं फैनस के इस रिक्वेस्ट को पवस्टार ने इनकार नहीं किया बावस्टार का सबसे अच्छी video quality के बारे में low cut अगर इस video quality की बात करेंगे तो कहा जा रहा है बोज़भुरी में अब तक जितने भी sad song आये हैं उस सभी sad song के video quality के हिसाब से इस song की video quality सबसे उपर है वैसे भी power star की video quality हमेसा अच्छी ही होती है गानों की और तो और गाने के बोल जिसने भी सुने वो अपने आपको रोने से नहीं रोग पाया अपने कभी न कभी प्यार में उस दर्द को महसूस जरूर किया इस गाने को सुनने के बाद तो आप सभी तैयार हो जाए हम भोजपुरी पे बहुत जल्द पावस्चार का ये गाना आएगा और हम आपको बताएंगे कि वो गाना किस दिन और कव आएगा भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना दिल्कुल नाव करेंगे